हे गाइस, मैं आरती शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ very easy to prepare weight loss recipe जो कि single serving है और गर्मियों के लिए काफ़ी बढ़िया रेसिपी है। इसे आप अपने लंच और डिनर में ले सकते हो और स्नैक्स की तरह भी ले सकते हो। तो आइए मैं आपको बताती हूँ इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले मैंने एक पैन में लिया है ऑयल, तो मैं olive oil यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल, घी, बटर में इसको बना सकते हो। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मूँगफली, peanuts. ये एक बड़ा चम्मच तक मैंने ऐड किया है। अगर आप चाहो तो मूँगफली की जगह आप काजू भी ऐड कर सकते हो। इसको हम अच्छे से भून लेंगे जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए, मूंगफली तड़कने ना लगे, तब तक हमें इसको अच्छे से लो टू मीडियम हीट पर भून लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे क्रश्ड गार्लिक। कितनी क्वांटिटी में मैं क्या चीज़ ले रही हूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर ऐड करेंगे mustard seeds और सूखी हुई लाल मिर्च। आप लाल मिर्च की जगह हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हो। तो थोड़ा सा हम गोल्डन कर लेंगे लहसुन की जो हमने क्रश किया ना, इसको थोड़ा सा गोल्डन करेंगे। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेश curry leaves और फिर हम इसको हल्का सा स्टर करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हींग भी ऐड कर सकते हो और गैस की फ्लेम से हम इसको अलग कर लेंगे। उसके बाद ना इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए दही। तो मैंने यहाँ पे low fat curd यूज़ किया है। आपके पास घर की बनी दही हो आप ले सकते हो, मलाई हटा देना और उसके बाद आप ये दही यूज़ करना। फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने तड़का प्रिपेयर करके रखा है ना, उसको ऐड करेंगे। ये एक pasta की रेसिपी है, weight loss pasta की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आई होप कि आपने अभी तक ये रेसिपी ट्राई नहीं करी होगी और अगर आप ट्राई करते हैं तो प्लीज़ फीडबैक शेयर कीजिएगा और I am sure आपको ये रेसिपी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। थोड़ा सा मैंने पिंक सॉल्ट ऐड किया है, अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी सब्जियाँ। तो सब्जियों में आपके पास जो भी रॉ सब्जियाँ हम खा सकते हैं ना, आप वो ऐड कर सकते हो। मैंने थोड़ा इसमें लिया है प्याज और खीरा लिया है। और खीरा जो है गर्मियों के लिए तो काफ़ी बढ़िया होता है, काफ़ी इसमें ज़्यादा मात्रा में पानी पानी होता है, लो इन कैलोरी होता है, वेट लॉस के लिए काफ़ी बढ़िया होता है, हमें हाइड्रेट रखता है। फिर मैंने ऐड किया इसमें थोड़ा सा sweet corn बॉइल्ड किया हुआ और फिर हम इसमें ऐड करेंगे pasta. बॉइल्ड pasta है, आप अपनी पसंद का कोई सा भी pasta इसमें ऐड कर सकते हो। फिर मैंने थोड़ी सी ऐड करी है हरी धनिया और अगर आपके पास बेसिल लीव्स हो ना तो आप वो इसमें ऐड कर सकते हो हरी धनिया की जगह, काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है। ये हमारा एक देसी स्टाइल तड़का pasta बनकर तैयार है। बिलीव मी ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको Protein की क्वांटिटी बढ़ानी हो तो आप इसमें पनीर को भी चॉप करके इसमें ऐड कर सकते हो या फिर ग्रिल्ड पनीर और टोफू भी ऐड कर सकते हो। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार है खाने के लिए। इसको आप एज अ कोल्ड सैलेड भी सर्व कर सकते हो और ये बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगी। तो वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ऐसी हेल्दी शॉर्ट रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको जल्द मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then eat happy and stay happy. Bye bye, take care.